आजकल Magnetically levitated trains का होना आम बात है। हालाँकि Central Japan Railway Company की MagLev train दूसरी trains की तुलना में काफी अनोखी और श्रेष्ठ हैं। 600 किलोमीटर प्रति घंटे से भी अधिक की speed से दौड़ते हुए इसने fastest train का दर्जा हासिल किया है। ये train superconducting magnet का उपयोग करती है, इसलिए इसे SC MagLev कहा जाता है। इस train के एक बार exciting current से चार्ज होने पर इसके superconducting magnet zero loss के साथ हमेशा के लिए एक circulating DC current और मजबूत magnetic field उत्पन्न करते हैं। आइए सफलतापूर्वक test की गई train की इस technology, जिसके वर्ष 2027 तक दूसरी magnetic levitation technology से आगे निकलने का अनुमान है, के बारे में अधिक समझें। यही technology 2030 तक New York शहर को Washington DC से केवल एक घंटे में जोड़ने के लिए तैयार है। Magnetically levitated train को सफलतापूर्वक ऑपरेट करने के लिए हमें निम्नलिखित तीन उद्देश्यों को प्राप्त करना होगा। पहला प्रॉपल, दूसरा लेविटेट और तीसरा गाइडेंस। हालाँकि इससे पहले कि हम इस बारे में विस्तार से जानें कि ऐसी MagLev train इन उद्देश्यों को कैसे प्राप्त करती है, आइए इस train की सबसे खास बात के बारे में समझें, superconducting magnets. Levitating trains के लिए अधिक शक्तिशाली इलेक्ट्रोमैग्नेट्स की आवश्यकता होती है। जितने अधिक मजबूत मैग्नेट होते हैं, उतना ही अधिक लिफ्टिंग और प्रोपेलिंग फोर्स उनके पास होता है, जिसके कारणवश train की speed काफी तेज होती है। एक सामान्य इलेक्ट्रोमैग्नेट हीटिंग की समस्या के कारण करंट वैल्यू को एक निश्चित सीमा से आगे बढ़ाने में असमर्थ होता है। superconducting इलेक्ट्रोमैग्नेट्स में कंडक्टर का तापमान एक क्रिटिकल लिमिट से नीचे रखा जाता है। इसके बाद मटेरियल अचानक जीरो रेसिस्टेंस के साथ भारी मात्रा में करंट फ्लो उत्पन्न करता है। वो परिणाम ठीक वैसा ही होता है जैसा हम चाहते हैं। दिलचस्प बात यह है कि आपको केवल एक बार superconducting कॉइल को एक exciting current का उपयोग करके चार्ज करने की आवश्यकता होती है, ताकि शॉर्ट सर्किटेड कॉइल्स हमेशा के लिए बिना किसी एनर्जी लॉस के एक सर्कुलेटेड DC current उत्पन्न कर सकें। superconducting कॉइल द्वारा सर्कुलेट किया गया करंट बहुत ज्यादा होता है, 700 किलो एम्पियर्स, जो कि conventional household copper gauge wires के वर्तमान मूल्य का लगभग दस हजार गुना है। superconducting इलेक्ट्रोमैग्नेट स्पष्ट रूप से सबसे शक्तिशाली और कुशल इलेक्ट्रोमैग्नेट्स हैं। कॉइल्स को superconducting स्टेज में रखना एक चुनौती है। इसके लिए एक जहाज पर लिक्विड हीलियम रेफ्रिजरेशन सिस्टम का उपयोग किया जाता है।
SC MagLev trains में सुपरकंडक्टर एक नियोबायम टाइटेनियम एलॉय होता है, जिसका क्रिटिकल टेम्परेचर 9.2 केल्विन होता है। एलॉय के टेम्परेचर को इस सीमा से नीचे रखने के लिए 4.5 केल्विन के टेम्परेचर पर लिक्विड हीलियम को इसके चारों ओर सर्कुलेट किया जाता है। कंडक्टर के ऊपर से गुजरने के बाद लिक्विड हीलियम इवेपोरेट हो जाता है। इसे शुरुआती स्टेज में वापस लाने के लिए हीलियम कंप्रेसर और रेफ्रिजरेशन यूनिट का उपयोग किया जाता है। Refrigeration unit Gifford McMahon refrigeration cycle के सिद्धांत पर काम करता है। फिर भी क्रायोजेनिक डिपार्टमेंट का यह इंजीनियरिंग टास्क अभी समाप्त नहीं हुआ है। सुपरकंडक्टर रेडिएशंस के रूप में बाहर से गर्मी को एब्जॉर्ब कर सकता है। इस एब्जॉर्प्शन को होने से रोकने के लिए इसके चारों ओर एक रेडिएशन शील्ड जोड़ी जाती है। हालाँकि ट्रेन के संचालन के दौरान इस शील्ड में एडी करंट का बनना और हीटिंग की समस्या हो सकती है। इस हीटिंग को बेअसर करने के लिए रेडिएशन शील्ड को भी कूलिंग की आवश्यकता होती है, जो कि यूनिट को लिक्विड नाइट्रोजन सप्लाई करके प्राप्त की जाती है। कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफ़र को रोकने के लिए रेडिएशन शील्ड के अंदर एक वैक्यूम रखा जाता है। करंट पोलैरिटी का विरोध करने वाले ऐसे चार सुपरकंडक्टर्स को एक यूनिट में अरेंज किया जाता है। हालाँकि SC MagLev में इलेक्ट्रोमैग्नेट बिना बिजली की सप्लाई के काम करते हैं। क्रायोजेनिक्स डिपार्टमेंट को बाहरी मात्रा में बिजली की आवश्यकता होती है। इस तरह की कई सारी यूनिट्स ट्रेन की लंबाई के साथ दोनों तरफ़ जुड़ी होती हैं। जैसा कि कहा गया है, पहला कार्य प्रपल्शन है। ट्रेन को आगे बढ़ाना एक आसान काम है। इस उद्देश्य के लिए हम सामान्य इलेक्ट्रोमैग्नेट्स की एक सीरीज़ का उपयोग करते हैं। उन्हें प्रोपेलिंग कॉइल्स कहा जाता है। प्रोपेलिंग कॉइल्स को एक अल्टरनेटिव तरीके से पावर सप्लाई किया जाता है, जैसा कि दिखाया गया है, और इसे एक गाइडवे के अंदर रखा गया है। इसके बाद हमें यह पता लगाने की ज़रूरत है कि ट्रेन के superconducting magnet पर प्रोपेलिंग कॉइल्स किस फोर्स का उत्पादन कर रहे हैं। कृपया ध्यान दें कि एक मैग्नेट द्वारा दूसरे पर लगने वाले फोर्स की दिशा को समझने के लिए आपको बस नियरेस्ट पोल्स पर ध्यान देना होगा। इस प्रकार आइए प्रोपेलिंग कॉइल्स के कारण superconducting कॉइल्स पर लगने वाले फोर्स का विश्लेषण करते हैं। यदि आप इन सभी फोर्सेस का परिणाम लेते हैं तो नेट फोर्स आगे की दिशा में होगा, इसलिए ट्रेन आगे बढ़ती है। जैसे ही ट्रेन अगली मेन पोजीशन में पहुँचती है, प्रोपेलिंग कॉइल्स को ऑल्टरनेटिव पोलैरिटी पर स्विच करें ताकि नेट फोर्स फिर से आगे की दिशा में हो। बस इस स्विचिंग की फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करके आप ट्रेन की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं।
अब आइए इस technology के सबसे दिलचस्प हिस्से पर आते हैं, SC MagLev trains का लेविटेशन। आपको ये जानकर आश्चर्य हो सकता है कि SC MagLev train का लेविटेशन इन सिंपल आठ के आकार वाले कॉइल्स की मदद से प्राप्त किया जाता है, जिनमें कोई पावर्ड भी नहीं होते हैं। गाइडवे में ऐसे आठ आकार वाले कई सारे कॉइल्स अरेंज किए होते हैं। लेविटेशन technology को समझने के लिए हमें पहले superconducting magnet की एक जोड़ी की प्रकृति के बारे में कुछ सीखना चाहिए। परिणाम स्वरूप एससी मैग्नेट्स की इस जोड़ी द्वारा उत्पन्न किया गया मैग्नेटिक एरिया एक लॉन्ग परमानेंट मैग्नेट के समान होते हैं। तो विश्लेषण को सरल करने के लिए आइए इस जोड़ी को एक लंबे बार मैग्नेट से बदलें। यदि एक बार मैग्नेट इन आठ फिगर शेप वाली कॉइल्स के पैरेलल चलता है तो क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि क्या होगा? फैराडेज लॉ के नियम के अनुसार अलग-अलग मैग्नेटिक फ्लक्स दोनों लूप्स पर ईएमएफ को इंड्यूस करेगा। क्या ये ईएमएफ एक ही दिशा में है? कृपया ध्यान दें कि ये एक मुड़ी हुई कॉइल है। जब हम इसे खोलेंगे तभी हम सही दिशा को समझ पाएँगे। ये स्पष्ट है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ विपरीत दिशा में है, जिसका मतलब ये है कि बार मैग्नेट के मूवमेंट के कारण इस कॉइल पर इंड्यूस्ड नेट ईएमएफ जीरो है और कोई भी करंट लूप से नहीं बहेगा। संक्षेप में, बार मैग्नेट के लूप के सेंटर के माध्यम से घूमने से लूप पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब उसी केस पर फिर से विचार करें, लेकिन जैसा कि दिखाया गया है, इस बार मैग्नेट लूप से थोड़ा सा ऑफसेट है। यहाँ नीचे वाला लूप हाई स्ट्रेंथ के मैग्नेटिक फ्लक्स का सामना करता है, जिसका अर्थ यह है कि नीचे के लूप पर इंड्यूस्ड ईएमएफ ऊपर के लूप की तुलना में अधिक होगा। इस उच्च स्ट्रेंथ का अर्थ यह भी है कि लूप के माध्यम से एक नेट करंट गुजरेगा। करंट का ये फ्लो ऊपर के लूप पर एक साउथ पोल और नीचे के लूप पर एक नॉर्थ पोल का निर्माण करता है। यदि आप मैग्नेटिक पोल्स के बीच फोर्स के इंटरैक्शन का विश्लेषण करेंगे तो ये स्पष्ट है कि resultant upward force superconducting magnet पर लगाया जाता है। यदि ये फोर्स ग्रेविटेशनल पुल से अधिक हो तो मैग्नेट ऊपर की ओर मूव करेगा। हाँ, एक superconducting magnet का मूवमेंट आठ आकार की कॉइल के पैरेलल और ऑफसेट होने पर लेविटेशन उत्पन्न होता है। जैसे जैसे मैग्नेट ऊपर जाता है, ईएमएफ वैल्यूज और लूप में हो रहे करंट फ्लो के बीच का अंतर कम हो जाता है, जिसका अर्थ है कि लूप पर भी फोर्स कम हो जाता है। अंत में जब अपवर्ड फोर्स ग्रेविटेशनल पुल के बराबर हो जाता है, तब या तो मैग्नेट संतुलित हो जाते हैं या फिर ट्रेन ने लेविटेशन प्राप्त कर लिया होता है। जापानीज इंजीनियर्स ने इस technology का उपयोग करके 3.9 इंच का लेविटेशन हासिल किया है।
स्पष्ट रूप से ट्रेन की स्पीड जितनी अधिक होगी, लेविटेशन फोर्स उतना ही अधिक होगा, जिसका अर्थ है कि जब ट्रेन रुकी हुई होती है तो वो लेविटेट नहीं कर सकती। यही कारण है कि SC MagLev train शुरू होने और लो स्पीड ऑपरेशंस के लिए सामान्य टायर्स का उपयोग करती है। बाद में जब ट्रेन एक क्रिटिकल स्पीड प्राप्त कर लेती है तो टायर पीछे हट जाते हैं, क्योंकि उस समय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स ट्रेन को लेविटेट करने के लिए काफी मजबूत होता है। इसके बाद ट्रेन गाइडेंस का सवाल आता है। गाइडेंस का मतलब है कि ट्रेन हमेशा केंद्रित होनी चाहिए, इसे आसपास की दीवारों से टकराए बिना चलना चाहिए। दूसरे शब्दों में इसे लैटरल स्टेबिलिटी प्राप्त करनी चाहिए। जैसा कि हमने पहले दिखाया था, जापानीज इंजीनियर्स ने आठ आकार वाले कॉइल को आपस में जोड़कर ये स्टेबिलिटी काफी आसानी से हासिल की। यदि ट्रेन केंद्र में है तो दाएँ और बाएँ कॉइल पर इंड्यूस्ड ईएमएफ बराबर होंगे और इंटरकनेक्टिंग कॉइल से कोई करंट फ्लो नहीं गुजरेगा। हालाँकि मान लीजिए कि ट्रेन थोड़ी दाईं ओर चली गई है। ये बदलाव दाएँ और बाएँ कॉइल के बीच एक ईएमएफ अंतर का कारण बनेगा, जिसके परिणाम स्वरूप इंटरकनेक्टिंग कॉइल्स में करंट फ्लो होगा। इंटरकनेक्टिंग कॉइल्स के माध्यम से होने वाला करंट फ्लो दोनों निचले लूप्स के करंट फ्लो और प्रत्येक लूप की पोल स्ट्रेंथ को बहुत ज्यादा प्रभावित करेगा। आइए अब ट्रेन पर लागू होने वाले फोर्सेस का विश्लेषण करें। आप देख सकते हैं कि फोर्सेस के वर्टिकल कंपोनेंट समान रहते हैं, लेकिन लेफ्ट साइड की ओर से एक नेट हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट प्रकट होता है जो ट्रेन को वापस केंद्र में जाने के लिए मजबूर करता है। जैसे ही ट्रेन केंद्र के पास आती है, इंटरकनेक्टिंग लूप में करंट कम हो जाता है और अंत में फोर्स का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट गायब हो जाता है। ट्रेन को स्थिर करने का ये कितना आसान और शानदार तरीका है, है ना? अब तक की चर्चा से आप समझ सकते हैं कि ट्रेन के क्रायोजेनिक सिस्टम और अन्य इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस के लिए भारी मात्रा में बिजली की आवश्यकता होती है। आप इतनी स्पीड वाली ट्रेन में इलेक्ट्रिसिटी कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं? Central Japan Railway ने इस उद्देश्य के लिए इंडक्टिव पावर कलेक्शन नामक टेक्निक का इस्तेमाल किया। यहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का उपयोग करते हुए ट्रेन के ग्राउंड कॉइल से इलेक्ट्रिक पावर को पावर कलेक्शन कॉइल तक बिना किसी मटेरियल कॉन्टैक्ट के ट्रांसफर किया जाता है। superconducting magnet की मजबूत magnetic field से यात्रियों के स्वास्थ्य को खतरा हो सकता है। इस अनचाहे प्रभाव से बचने के लिए रोलिंग स्टॉक और पैसेंजर एम्बार्केशन सुविधा पर मैग्नेटिक शील्ड्स का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार magnetic field की ताकत को ICNIRP की गाइडलाइंस के नीचे बनाए रखा जाता है।
SC MagLev train की टेस्टिंग राइड उन्नीस सौ सत्तानवे में यामानाशी MagLev test line पर शुरू हुई। टेस्ट ड्राइव काफी सफल रही और अगले 10 वर्षों तक एक भी दिन बिना रुके लगातार जारी रही। इस दौरान 603 किलोमीटर पर आवर की स्पीड का वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल किया गया। इन्हीं एक्स्ट्रा पॉजिटिव परिणामों ने जापानीज अधिकारियों को प्रोत्साहित किया और उन्होंने वर्ष तक टोक्यो और नागोया के बीच कमर्शियल SC MagLev operations करने की अनुमति दी। इसके बाद और अधिक SC MagLev trains आने की उम्मीद है। जाने से पहले कृपया हमारी टीम का हिस्सा बनना न भूलें। धन्यवाद।